है जाँ पिम मोदीर रैली को सब मुदित कर रहे हैं जल चलते हम आप पाठेन पोटा का तु ले जागे जनान हलो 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 टेस्टिंग टेस्टिंग हलो वान टू ट्री हलो हलो टेस्टिंग कि एई बार आपना दे शामने बक्तो पो राकते हाश्चेन आमा देल राजनोईतिक चानक को एई राज्येर स्री मुखुल राए चोड़े हाथ ताली दे मुखुल दाके शाकतु जाना भेल सम्मानी तो मंचो मंची उपुस्तित बंगलार भरतियो जनदा पाटीर जशर्षी पुधन मुंत्री जशर्षी शभापोती और आज कोलकाता के लिए बहुत बड़ा देने हैं पियम मोदी आज सम्मोधित करने वाले एक रैली को मिथुनने आपचारी क्रूप से आज बीजेपी जुवाइन कर ली है और आज से बीजेपी के चुनाओ प्रचार को तेज़ धार मिलने वाली है तस्विर में आप देख सकते हैं पियम मोदी कुछी देर में ब्रिगेड ग्राउंड पर पहुचने वाले हैं वो कोलकाता की दस लाग से जादा जनता को संबोधित करने वाले कहते हैं जिसने ब्रिगेड ग्राउंड जीत लिया उसने कोलकाता को जीत लिया आज बहुत गहमा गहमी है कोलकाता में बीजेपी ने 52 सीट उपर अपने उमिदवार घोशिट कर दिये हैं और पहले दो फेस के लिए जो मिदवारों के लिस्ट आई है उसमें कोई भी मुस्लिम कंडिरेट नहीं है अब से बस कुछी देर में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी कोलकाता के ब्रिगेड परेड ग्राउंड में रैली को संबोधित करने वाले हैं और रिकनुमान के मताबिक इस रैली में दस लाग से जादा लोगों की भीडे कठा हुई है भीड जुटी हुई है और आज से चुनाव प्रचार को तेज धार देने हैं मुकुल रॉय संबोधित कर रहे हैं रैली को अभी कुछी दिर में प्रधामन तुन नरेंद्र मोधी ब्रिगेड परेड ग्राउंड में पहुशने वाले हैं वो दस लाग से जादा की तादात में मौझूद लोगों को संबोधित करेंगे बेहत एहम हो गया है कोलकाता का विधान सभाव चुनाव आठ चरणों में कुल चुनाव होने हैं और पहले दो चरणों के लिए बीजियोपी ने अपने उमिद्वारों के लिस्ट जारी कर दे कुल बावन उमिद्वार हैं जिनके लिस्ट जारी की गई है हैरान करने वाली बात यह है कि इस पहले लिस्ट में एक भी मुस्लिम कंडिडेट नहीं है इसके अलावा नंदी ग्राम से सुवेंद्व अधिकारी ममताब एनरजी को चुनौती दे रहे हैं और उन्होंने बहुत बड़ी बात कई उन्होंने कहा कि मैं अगर पचास हजार से कम वोटों से हराता हूं ममताब एनरजी को तो राजजनीती छोड़ दूँगा और नंदी ग्राम वाला जो इलाका है 24 पर गना दक्षिन 24 पर गना ही वो इलाका है जहां पर शुवेंद्व अधिकारी के परिवार का दबदबा है कुल पचास ऐसी सीटे हैं उस इलाके की जहां सुवेंदू अधिकारी अपना दखल रखते हैं अपना प्रभाव रखते हैं तो ममताब एनरजी भवानी पुर छोड़ कर गई है नंदी ग्राम में चुनौती देने शुवेंदू अधिकारी को और देखना बहुत कि शुवेंदू के गड़ में ममताब एनरजी किस तरह की चुनौती पेश करती हैं और अफसे कुछी देर में तस्विर हम आपको दिखा रहे हैं पेमोदी ब्रिगेड पर एक ड्राउन में लैंड करने वाले हैं और जिसके बाद वो जनता को रैली को सब्वोधित करेंगे आज की बड़ी खबर ये भी है कि मितुन चक्रवर्टी ने अपचारी ग्रूप से बीजोपी का दामन थाम लिया हलाकि ये ख्यास लगाय जा रहे थे कि इस रैली में आज शौरब गांगोली भी दिखाई देंगे लेकिन अभी तक शौरब गांगोली के आने की कुछी छण में प्रदानमंत्वी नरन्द्रोंधी ब्रिगेड पर एट ग्राउन में पहुचने वाले और कुछी देर में वो संबोधित करने वाले हैं जनता को तस्वीरे आप देख सकते हैं कितना बड़ा जंद सेला बुमड़ा है प्रधानमंद्वी नरेंदर मोधी को सुनने के लिए और मंच पर बीजेबी के दिगज नेता मौझूद हैं कलाश विजे वरगिया मुकुल इसके लामा मिथुन चक्रवर्थी भी वहाँ पे मौझूद हैं और आज की रैली से प्यमोदी एक बहुत बड़ा संदेश देने वाले हैं कहते हैं ब्रिगेड परेग्राउंड तमाम ए जिसने ब्रिगेड परेग्राउंड में भीर जुटा ली उसने कलकाटा के दिल पर कबजा कर लिए एक बड़ी मशूर का हावा थे कलकाटा के बारे में वाट कलकाटा तिंक्स टुड़े इंडिया तिंक्स टुमारो तो ये चरितर और चहरा पशुम बंगाल की राजनीती क बीजेपी ने पुरी ताकत लगा दिया पुरा दमखम लगा दिया और तमाम बड़े चेहनों को बीजेपी में शामिल किया गया है करिब शुमेद ओजिकारी समयत करीब 20 ऐसे नेता हैं जिनोंने टीमसी का दामन छोड़ दिया है और वो बीजेपी के साथ हैं इसके अलमा वो तमाम बड़े नेता जिनको टीमसी ने चिकट नहीं दिया उन्होंने भी बीजेपी का रुख किया है पियम मोधी के स्वाधत की पूरी तैयारिया हो चुकी है बस अबसे कुशिक शण में पियम मोधी मंच को संबोधित करेंगे 10 लाग से जादा का होजूम जनसला प्र है और बीजेपी आ रही है 1984 में आपातकाल के खिलाब पहली आवाज इसी ब्रिगेड परेड ग्राउंड में उठी थी बोफर्ट कोटाले खिलाब जो हमारे पूरों प्रदान मंतरी थे वीपे सिंग में पहली रैली की थी जिसका बहुत बड़ा खामिया था कॉंग्रिस को बोगतना बड़ा प्लासी उद्व से लेकर तमाम बड़े उद्व का गवा रहा है ब्रिगेड परेड ग्राउंड और अपसे कुछ इक्षण में प्रदान मंतरी नरेंद्र मोदी जनाता को रैली को सब बोधित करने बाले हैं और आज का दिन खास इसलिए भी है किसी बिज़ुन चक्रवर्टी ने बिज़ेपी का दामन थामा है और कई और बड़े नेटा है जो जल्द बिज़ेपी में आपचारी क्रूप से शामिल हो सकते हैं ये ब्रिगेड परेड ग्राउंड की लाइफ तस्वेर हम आपको दिखा रहे हैं आपनी टीवी स्क्रीन पर आप द्यक्ष ने बहुत ओधर चलन चेंगा बंगला खोवाययक्षते बलिमॉधी ओडी मौर्दी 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 सैनश मॉधीowe मोदी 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 शवाई एक्षटे बंदे मातरम और पियम मोदी का हेलिकॉप्टर लैंड कर चुका है ब्रिगेड परिग्राउन के चीद बार कुछ चर में पियम मोदी दस लाव से जादा के हुजून को संबोदित करने वाले हैं और आज कोलकाता के लिए बड़ा दिन है प्रणमंत्री नरेंद रुमोदी आज बहुत बड़ी रैली को संबोदित कर रहे हैं एक अनुमान के मुताबिक ब्रिगेड परेड डौन में दस लाग से जादा लोग मौझूद है जो प्रणमंत्री नरेंद रुमोदी को संबोदन बस अब से कुछी देर में कुछ इक्षर में होने वाला है परणमंत्री नरेंद मोदी ब्रिगेड परेड डौन पहुंच चुके हैं और कुछ शड में वो रैली को संबोदित करने वाले हैं बिजेपी ने पहले दो फेस के लिए अपने कैनिजेट का ऐलान कर दिया है और बड़ी ख़बर ये है कि ममता बेनोजी नंदी ग्राम तो चुनाओं रड़ेंगी और सीधी चुनाओती शुवेंद्यो अधिकारी को ती शुवेंद्यो अधिकारी ने आपचारी कुछ से बात कही कि अगर उन्हेंने पचास हजार से कम वोटों से हराया तो राजजीती छोड़ देंगे और तस्वीरे लगातार लाइस तस्वीर हम आपको दिखा रहें ब्रिगेड परेट ग्राउंड से देखिए किस तरह से मोदी के जैकारे लग रहे हैं लोग जैगोश कर रहे हैं नरिंदर मोदी पिम नरिंदर मोदी के दाम का उनके नाम के नारे गूज रहे हैं लोग उतसाहित हैं लोग प्रधान मंतरी नरिंदर मोदी को सुनने के लिए तमाम जिलों से आए हैं और ऐसा कहते हैं कि जिसने प्रिगेड बरेट ग्राउंड को जीत लिया उसने कोलकाता का दिल जीत लिया इसी दी तस्विर हम आपको ब्रिगेड परेट ग्राउंड से दिखा रहे हैं जहां कुछ एक्षण में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी रैली को संबोधित करने वाले हैं कई दिगज नेता इस वक्त मंच पर मौजूद हैं और आज मितुन चक्रवर्ती ने अपचारी क्रूप से भारती जनता पार्टी को जोईन किया है शामिल हो गया हैं पठका पहनाकर केलाश विजवर्गी ने अपचारी क्रूप से उन्हें बीजेपी का सदस से बनाया है ये लाइफ तस्विर हम आपको दिखा रहे हैं ब्रिगेड परेड गाउंड से कुछी देर में प्रधानमंसी नरेंद्र मोधी रैली को संबोधित करने वाले हैं और 294 विदानसभा सीटों के लिए पच्च्चम मंगाल में आठ फेज़िस में इलेक्शन होने हैं दो मई को नतीजे घोशिट किये जाएंगे और बीजेपी 200 प्लस के मिशन पर काम कर रही है प्राहनमंसी नरेंद्र बोधी ने कहा अमिश्चा ने कहा कि 200 से जादा सीटे लाकर बीजेपी पच्चम मंगाल में सरकार बनाएंगी अधर टीमसी ने भी कमर कस्ली है और मम्ता बेर जी आज सिली गुड़ी में प्राहनमंसी आज खोलकाब में है तो मम्ता बेर जीज़ आ सिली गुड़ी में डो टू डोर कैम्पेइन कर रहे हैं और ब्रिगेड परेग्राउड में जन सालाब आप देख सकते हैं लाखों लोग वहां मौझूद हैं एक अनुमान के मताबिक दस लाख से जादा की तादाद में लोग प्रधानमंत्री नरिंद्रमोदी को सुनने वाले हैं ये बंगाल की सबसे बड़ी लड़ाई है जिसमें आपने सामने हैं मम्ताब इनर्जी और प्रधानमंत्री नरिंद्रमोदी और प्रधानमंत्री नरिंद्रमोदी के स्वागत की नारे गुच रहे हैं ब्रिगेट परेंग्राउट से इंजय न्यूज आपको सीधी तस्वेर दिखा रहा हैं आपसे कुछ इक शण में प्रधानमंत्री नरिंद्रमोदी रैली को संबोधित करने वाले हैं वो पहुच चुके हैं बस कुछ इक शण में वो मंच पर पहुचेंगे और उसके बाद जनता को संबोधित करेंगे रैली को संबोधित करने वाले हैं और बंदे मातरम लोग बोल रहे हैं प्रधानमंत्री नरिंद्रमोदी के स्वागत के लिए जनता तयार है जनसेलाब तयार है हर कोई दामंत्री को सुनने के लिए आतुर है देखने के लिए आतुर है और प्रतानमंत्री नरेंद्र मोदी ब्रिगेट परेड़ ग्राउंड में पहुँच चुके हैं आपके कुछ एक खशन में वो जनता को सम्भोधित करने वाले हैं बहुत बड़ी लड़ाई है पश्चिम बंगाल की 294 विदानसबा सीचों के लिए आठ फिजिसमे लेक्शन होंगे दो माई को नतीज़े घोचिस किये जाएंगे और इस बार बढ़ी चुनाउती है बिजेपी 200 प्लस के मिशन पर काम कर रही है और टीमसी ने दावा किया है कि इस बार बिजेपी का सूप्रा साफ हो जाएगा लेकिन बिजेपी ने कहा है कि पश्चिम बंगाल परिवर्तन चाहता है, बदलाव चाहता है, उन्नती चाहता है, तरक्ती चाहता है, हिंसा की राजनीती पश्चिम बंगाल में नहीं चल ले देंगे, पश्चिम बंगाल का रक्त चरित्र बदलना चाहिए, इस नारे के साथ इस मुहिम के साथ बीजेपी ने पश्चिम बंगाल में अपनी पूरी ताका जोंक दिये और अफ़े कुछी दिर में पियमोदी समधित करने वाले हैं ब्रिगेड प्रेड ग्राउंड में रैली को जल्द दोटते हैं इस खबर पर माई नजर बनी हुई है